एलो बच्चों यह है आपका क्लास थर्ड सब्जेक्ट हिंदी डिक्टेशन प्लस आइट तो आपको इसमें आपको हिंदी डिक्टेशन में हिंदी की इंग्लिश बनाने हैं तो आप कैसे बनाएंगे जैसे की हमने क्या लिखा है उपर make the English यानि क्यी English बनाओ तो उपर क्या लिखा है कविता कविता की English क्या बनेगी का से क्या बनेगा K फिर का के बाद क्या आएगा A वा से क्या बनेगा B छोटी की मात्रा से क्या आएगा आई की ता सेær आएगा K से veggénergie आएगा ए तो क्या बन जाएगी हमारी के ए भी आई टी ए कविता अब है हमारा सुनीता तो सुनीता की इंगलिश कैसे बनेगी सा से क्या बनेगा एस छोटा उ की मात्रा से यू ना से एन बड़ी की मात्रा से आई ता से टी आ से ए तो क्या बन जाएगी हमारी स्पेलिंग एस यू एन आई टी ए तो क्या हो जाएगा सुनीता अब क्या दिया हुआ है मुकेश तो मुकेश की क्या बनेगी इंगलिस हमारी एम मा से क्या बनेगा एम छोटा उ की मात्रा से यू का से के ए की मात्रा से ए शाशल्यम से एस एच तो क्या हो जाएगी हमारी M, U, K, E, S, H तो क्या बन गई? मुकेस अब है हमारा बैभवी तो बैभवी की क्या बनेगी? spelling वा से क्या बनेगा? B I की मात्रा से क्या आएगा? A, I और भावालू से क्या बनेगा? B, H उसके बाद A वा से क्या आएगा? B और बड़ी की मात्रा से क्या बनेगा? I तो हमारी क्या spelling हो जाएगी? B, B, A B, A, I B, H, A, B, I तो क्या हो जाएगी? बैभवी अब है जानवी तो जानवी की क्या बनेगी? जा से क्या बनेगा? J A से क्या बनेगा? A N से ना से N A वा से क्या बनेगा? फिर I तो क्या हो जाएगी हमारी? जानवी J A N A B I अब है हमारा आर्या तो आर्या में बड़ा A से क्या बनेगा? A अब यहाँ पर क्या है? डवला यानि कि बड़ा A है तो हम लोग इसमें डवल A भी लगा सकते हैं और A के भी लगा सकते हैं तो हम लोग क्या लगाएंगे? A R Y A तो क्या हो जाएगी? आर्या शुभास शुभास की क्या बनेगा? S U B H A S H तो क्या बन गई हमारी श्पैलिंग? सुभास विक्रम विक्रम की स्पैलिंग क्या बनेगी? B वा से वी छोटी की मात्रा से I का से क आर से रा से आर A से ए फिर M मा से M तो क्या हो जाएगी? V I K R A M तो क्या हो जाएगी हमारी स्पैलिंग? क्राम फिर शिवाम तो शिवाम की क्या बनेगी? यहाँ पर हमारा कौन सा सा है? सासल्यम बाला सा तो सासल्यम बाले सा की सासल्यम बाले सा की स्पैलिंग क्या बनेगी? S H I V V A M तो क्या होगी? सिवाम फिर है हमारी गायत्री तो गायत्त्री की spelling क्या होगी? गा से बनेगी G फिर A से आएगा A या से बनेगा Y आ का डंडा से A तरा से T, R और फिर वड़ी की मात्रा से I तो क्या हो जाएगी? G, A, Y, A, T, R, I तो क्या spelling होगी हमारी? गायत्त्री कौरब कौरब की क्या spelling होगी? का से क, आउसे A, U फिर रा से आर ए, वा से भी तो क्या हो जाएगी? क, A, U, आर, ए, भी तो कौरब फिर है हमारी गौरब तो गौरब की spelling क्या बनेगी? का से जी आउसे A, U रा से आर इ, भी वा से भी तो क्या हमारी spelling क्या हो जाएगी? G, A, U आर, ए, भी तो क्या हो गई? गौरब अब आपको H, W में इसे रिवाइस करना है अपनी रिविजन कॉपी में लिखे और H, W में सुलेग करें पर से दो